सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन को प्रेस कीजिए यह बिलकुल फ्री है आज का हमारा टॉपिक है ब्रीडिंग अफ सर्पे टेटर फिश तो गाइस इस वीडियो में आपको पूरा जानकारी दूँगा कि आप कैसे सर्पे टेटर फिश को ब्रीट कर सकते अपने घर पे और इसीली में आपको सबसे इसीएस्ट में बताऊंगा और यह 100% वार्किंग तो गाइस वीडियो को पूरा तेखना और गाइस में आप में आपके बताना चाहता हूँ कि यूटूब में ज्यादा कुछ वीडियो अफ्लेट नहीं है सर्पे टेटर के रिलेटेट उसके ब्रीडिंग के रिलेटेट तो गाइस वीडियो बहुत ही इंपोर्मेशन होने यूटूब में आपको फिश रिलेटेट बहुत सरे जानकारी देता हूँ आप कैसे फिश को क्यार कर सकते ब्रीड कर सकते और हविस्ट को बहुत इंफरमेशन अच्छा लगता है तो गाइस एक्सिलेंट चॉइस फॉरा होविस्ट थर्ड लेवल ब्रीडिंग एक्सप्रे करता हूँ जो निया हॉबिस्ट और निया ब्रीडर और वो लाइब ब्रीडु फिस के साथ फिस्ट लेकि रिए करा रहे है मतलब घपी के साथ उसके बाद सेके लेवल जो है जेब्र रैनियों उसके बाद अप त्राइव रिट सर्पुरेटर और ताइगर बाप ऐसे इसको आपको तरह से इफट देना पड़ेगा ब्रीट करने के लिए तो यह सरोगासए डिफिकर्ट होने वाला है जो मत्लब जो फर्स टाइम ब्रिट करना चाहता है फिसको उन लोगों के लिए बहुत सब्सक्राइम पड़ेगा तो इस एप वह दूपर दे तो इन है 30 gallon tank to quarantine मतलब आपको 6 minimum 6 fish गराखना पड़ेगा 30 gallon की टैंग में आप इस fish को breed करना चाहते हैं तो before buying fish, please properly examine them in fish store मतलब जब fish करिजना चाहते हैं तो fish store में जाकर थुड़ा सा fish को examine करें कि उसका fin proper है color ठीक है यह सब देखकर ही fish खड़ी देगा ठीक है तो mostly the most aggressive one is मतलब जो aggressive है वो तो male है और जो less aggressive है वो female है difference between male and female में एक difference में मेरा पहले video में बता चुका हूँ क्या आप कैसे identify कर सकते हैं क्या servidator male है female है तो guys वो video देख लेना आपको easily under, मतलबा easily समझ सकते हैं समझ जाएंगे जो video में पहले बना चुका हूँ तो you will notice that at least two sim to be interested in one another मतलब जो आप जब six piece रखेंगे tank पे तो आपको आप देख मतलब आप देख सकते हैं देख सकेंगे कि दो फिश अपस में pairing कर रहा है तो आप समझ जाना वो फिश ब्रीट करने के लिए रेडी है और पेरिंग भी हो चुका है उन लोगा तो आप उन फिश को सिलेट करिये दो आप समय सकते हैं कौन मेल है और इफ यू है और इफ यू है सेवर फिश ब्रीट को सिलेट आप देख स्लीमर और जो जादा अटिव है अब वही मेल को चूज कीजिए मतलब आप सिंगल मेल को चूज कीजिए जो जादा अट्रक्टिव है और कलरफूल है ठीक है तो फिमेल विल आलमोस्ट अलवेज भी डालर इन कलर एंड प्लाम फिगर मतलब जो फिमेल होता है उसका कलर थोड़ा सा कम होता है और वो थोड़ा सा फैटी टैक का होता है और मतलब आप जो मेल और फिमेल को सिलेक्ट किया है उन फिष को सेपरेट टैंग में रखिये तो अच्छे से ब्रीट करेगा एंड फीड देम विट गुड क्वालिटी और फीड मेंली लाइफ फूट साच अस मॉस्कुई टो लर्वा और ब्राइन सिंफ और अट लिस्ट इसको देने से फिष का स्पॉनिंग का मतलब ओफ पॉनिंग जादा स्पॉनिंग करेगा जादा एक्टिव रहेगा फॉटो में देख सकते है उपर में जो है ब्राइन सिंफ और नीचे में जो मॉस्कुई टो लर्वा ये दो फूट बेस्ट होता है फिष को देने जसे कि अधिवीड विल इंक्रीस देर कापसिटी ऑप स्मॉनिंग मतलब अब जो लाइफ एड देने ना वह उसका इंक्रीस कर जेगा कैपसिटी ऑप स्मॉनिंग को मतलब बिडिंग के टाइम एफ करेगा लाइफ जेंज 25 पर्सेंट वाटर पर विच विड बैलेंस दां आमोनिय कि अबडाइंत क champions kulit एंब एंद आ अदिशन ऑप्तिमा मैं थिष्ट में में अपको बताना जा रहा हो वह sponge filter will initiate the growth of good bacteria which will help in fertilization of egg मतलब sponge filter वह initiate करता है, मतलब जो good bacteria होता है उसका growth को faster कर देता है sponge filter और fertilization का time में एह help होता है and give life plant to the breeding tank, the female will release the egg on the leaves of the plant so it is essential, मतलब अब जो breeding tank है उसमें life plant मतलब देना ही पड़ेगा आपको life plant क्योंकि जो female होता है वो अपना एक life plant के lips पर ही release करता है तो आपको life plant देना ही पड़ेगा and temperature 22 to 26 degree centigrade water pH 5.0 to 7.8 which is ideal and maximum size 1.8 inches मतलब अब यह जो fish होता है नहीं थंडी के time में breed करता है तो आपको temperature 22 to 26 degree temperature ही डखना पड़ेगा and female will lay there, lay her egg approximately 3 to 5 days later then transfer the female to the other tank because she can try to eat her own eggs due to stress मतलब अब फिमेल जब अंडा दे देगा ना उसको उस female को आपको transfer करना पड़ेगा एक दूसरे टेंग में क्योंकि वो trash होता है नहीं तो आपने एक को खने के लिए try करेगा तो change करना पड़ेगा and after 3 day 3 day eggs will be hatched then transfer the male also मतलब after 3 day मतलब 3 दिन के पाद जब एक hatch हो जाएगा तो आपको male को भी transfer करना पड़ेगा and give brine shrimp or crushed pellets to the fry and also put natural plants through a tank मतलब जो fry है ना ओ तो उनको उस fry को डपनिया दीजिए brine shrimp दीजिए और crushed plate दीजिए brine shrimp आपको online में मिल जाएगा और natural plant तो देना ही पड़ेगा आपको natural oxygen देता है मतलब जो water ना उसमें oxygen supply देता है and provide low power light to the tank because fry cannot tolerate bright light मतलब आपको टैंक में थोड़ा सा low light देना पड़ेगा because bright light मतलब जो fry होता है ना वो परदस नहीं कर पता है bright light को तो आपको low light देना पड़ेगा and change 30% of the water power week because it will decrease the mortality rate मतलब आपको 30% water change करना पड़ेगा हर हफते because a mortality rate को decrease करेगा जो fry है ना वो कब मरेगा water change करेंगे तो and after two months if the fry is large enough then you can transfer it to the community tank मतलब दो मन्त के बाद जब fry large हो जाएगा तो आप इस fry को comedy tank में छोड़ सकते तो गाइस अज के लिए वीडियो इतना ही तो आपको इस वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को like share कर देना और चैनल को subscribe पर देना तो गाइस मिलते हैं ने इस वीडियो में अच के लिए टाटा बाई बाई टेक क्या आप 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 आप